Hello student, how are you? Hope you will be fine. So student, welcome to our channel RAJARSHEE CLASSES. So student, today in this video we are going to learn 7th standard science chapter number 19, properties of a magnetic field. तो ये जो है इसका फर्स्ट पार्ट है। तो स्टूडेंट, अगर आपको ये वीडियो अगर पसंद आता है तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलना, हाँ, और बेल बटन पर भी क्लिक करना मत भूलना, जिससे कि आपको सारे नोटिफिकेशन, हाँ, जो मैंने अब तक जो अप-, अपलोड किए हैं वीडियो वो सब आपको जो है वो मिल जाएंगे। हम्म, तो इसमें जो है आपको RAJARSHEE CLASSES में जो है आपको वो ज्योग्राफी के भी वीडियोस मिलेंगे, हिस्ट्री के भी, सिविक्स के भी वीडियोस मिलेंगे, हाँ, और ये साइंस के भी सभी चैप्टर जो है आपको मिल जाएंगे। तो, अ, स्टूडेंट्स, अ, स्टार्ट करते हैं इसका lesson number 19, properties of a magnetic field. तो इसका जो है ये फर्स्ट पार्ट जो है हम ले रहे हैं। तो, अ, student, open your page number 126। Okay, now see the lesson, let's a recall. यहाँ पे जो है कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं। Where and how are magnets use in our houses and our surrounding. तो जो हमारे घर में जो है वो मैग्नेट्स कहाँ पर यूज़ होते हैं, हम्म, अ, यानी हमारे सराउंडिंग में जो भी हम चीज़ें देखते हैं उसमें, अ, जो है मैग्नेट किस पे यूज़, अ, किया जाता है। तो, अ, जो है हमारे घर में जो है बहुत सारी चीज़ों में हम, अ, जो है मैग्नेट्स यूज़ करते हैं, हैं, जैसे कि, अम, आप, अ, स्पीकर्स, अ, जो देखते हो उसमें भी जो है मैग्नेट्स होता है, हाँ, कपबोर्ड्स है उसमें भी मैग्नेट्स होता है, मिक्सचर्स है, मिक्सचर में, अ, अ, जो है, अ, हमको मैग्नेट दिखता है। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ है जहाँ पर जो है मैग्नेट का यूज़ होता है। कंप्यूटर में भी जो है हम मैग्नेट का यूज़ करते हैं, हाँ, तो, अ, इस तरह से बहुत सारी चीज़ों में जो है मैग्नेट का यूज़ होता, होते हुए हम देखते हैं। तो in which direction does a freely suspended magnet settle. तो, अ, ये जो मैग्नेट है, हाँ, फ्रीली सस्पेंडेड मैग्नेट जो है वो, अ, जो है, हाँ, कैसे, अ, मतलब, अ, सेट होता है, हाँ, तो ये जो फ्रीली सस्पेंडेड मैग्नेट जो है, हाँ, वो हमेशा नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में जो है, हाँ, वो, अ, सेटल होता है। ठीक है। So what are the names gives to the two end of a magnet. तो यहाँ पर हमने अभी देखा नॉर्थ और साउथ दो एंड पे जो है ये नॉर्थ और साउथ जो है वो, अ, अ, उसके नाम्स होते हैं। And why are they named thus, और इसको जो है नॉर्थ और साउथ नेम जो है वो, अ, क्यों दिया जाता है। तो इसका डायरेक्शन जो है वो कैसे होता है, नॉर्थ और साउथ की तरफ होता है, इसीलिए जो है, है इसको नॉर्थ साउथ जो है वो, अ, नाम दिए होते हैं। Which metals are used for making magnet, और मैग्नेट को, अ, जो है किस मेटल से बनाया जाता है। तो यहाँ पर जो है दिया हुआ है, magnets are made from a alloy of iron, cobalt and nickel. हम्म, इसको जो है आयरन, कोबाल्ट और निकेल, अ, के ये तीन मेटल्स को जो है वो, अ, एक करके जो है मिक्स करके जो है वो बनाया जाता है। हम्म, नेक्स्ट जो है what are the characteristics of a magnetic magnets. तो मैग्नेट्स की क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होती है, वो अट्रैक्ट करता है। हम्म, एक तो सबसे पहली प्रॉपर्टी है वो अट्रैक्ट करता है। देन मैग्नेट को जो है दो पोल होते हैं, साउथ और नॉर्थ, और जब साउथ और नॉर्थ पोल तो जो है, पोल जो है वो दूसरे किसी भी मैग्नेट से जब अट्रैक्ट करते हैं तो नॉर्थ पोल जो है वो साउथ से अट्रैक्ट करता है और साउथ पोल जो है वो नॉर्थ से अट्रैक्ट करता है। और जब हमने मैग्नेट के कुछ टुकड़े कर दिए, तो अगर ये मैग्नेट है इसके हमने दो टुकड़े कर दिए तभी जो है हमको इसके दो एंड मिलते हैं, नॉर्थ और, और साउथ। मतलब इसके कितने भी जो आप टुकड़े करोगे तो इसके नॉर्थ और साउथ दो जो है एंड हमको और मिलते हैं। तो ये जो है इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स है, ठीक है। Next you know that magnets are made of alloy of iron, cobalt and nickel. Iron, cobalt और निकेल को मिक्स करके इसका अलॉय बना के जो है मैग्नेट बनाया जाता है। Nipper mag an alloy iron, nickel, aluminium and titanium is use to make magnet. और जो है वैसे ही ये जो निपर मग है वो भी जो है क्या है, एक आ, आ, मतलब मैग्नेट है, जिसको जो है iron, nickel, aluminium and titanium को जो मिक्स करके उसका अलॉय बना के जो है उसे बनाया जाता है। And we are we have also learn that the alnico is a magnetic alloy of aluminium, nickel and cobalt. और ये एल्निको जो है वो भी एक जो है मैग्नेटिक है जो अलॉय है एल्यूमिनियम, निकेल एंड कोबाल्ट का, ठीक है, जिससे कि वो बनाया जाता है। नेक्स्ट जो है मैग्नेटिज्म दिया हुआ है, ठीक है। ये मैग्नेटिज्म क्या है वो हम यहाँ पर देखेंगे। यहाँ पे जो है ट्राई दिस दिया हुआ है, इसमें दो एक्टिविटीज़ दी है, यहाँ पे एपरेटस दिया है। हमको क्या क्या लेना है, स्टील बार है, हाँ, एक स्टील बार लेना है, बार मैग्नेट लेना है, हाँ, आयरन फिलिंग्स लेना है, हाँ, थ्रेड लेना है, एटसेट्रा, ठीक है। तो यहाँ पे जो है दो एक्सपेरिमेंट दिए हैं वो हम जो है पहले देखेंगे। हाँ, तो प्रोसीजर दी हुई है यहाँ पे। Place a steel bar A B, एक जो है स्टील बार लेना है A B on a table. Take a bar magnet, एक जो है बार मैग्नेट लेना है। Place its N pole on the A A end of the steel bar and drag it towards the B end, ठीक है। तो यहाँ पे जो है ये पिक्चर दिया हुआ है, यहाँ पे दिख रहा है आपको। यहाँ पे जो है एक स्टील जो है स्टील का बार लिया हुआ है ये, और इसके ऊपर जो है ये मैग्नेट लिया हुआ है। तो ये स्टील बार का जो ए, ए पॉइंट है और ये बी पॉइंट है। तो यहाँ पे ए पॉइंट से जो है ये मैग्नेट जो है हमको क्या करना है, बी तक जो है, ए से लेके बी तक जो है इसको ड्रैग करते जाना है। तो इसको जो है कितने बार करना है, फाइव टू टेन टाइम जो है इसको हमको ड्रैग करते रहना है, ठीक है। आ, तो इसको हमें जो है फिफ्टीन टू ट्वेंटी टाइम जो है इसको ड्रैग करना है यहाँ से यहाँ तक। मतलब नेक्स्ट जो है now take the steel bar near some iron filling और फिर जो है ये स्टील बार को क्या करना है हमें स्टील बार के पास में जो है आयरन फिलिंग जो है वो रख देना है। आयरन फिलिंग मतलब आयरन के जो टुकड़े हैं वो इसके साइड में जो है हमको रख देना है। तो क्या होगा ऑब्जर्व व्हाट हैपन्स क्या होता है वो देखना है। Hang the bar freely by a thread and observe इस स्टील बार को जो है हमको हैंग कर देना है मतलब इसको लटका देना है यहाँ पे और इसके पास में जो है ये जो आयरन फिलिंग जो है वो यहाँ पर रख देना है। तो क्या होगा आपको देखना है the steel bar will be seen to have develop magnetism. तो इसमें जो है स्टील बार में जो है जो हमने मैग्नेट जो है ड्रैग किया था फिफ्टीन टू ट्वेंटी बार, तो इसमें जो है एक मैग्नेटिज्म जो है इसमें डेवलप हो चुका है। तो इसकी वजह से जो है ये आयरन के फीलिंग्स जो है वो क्या हो जाएँगे, अट्रैक्ट हो जाएँगे। So this methods of a magnetism, this method of magnetism is called the single touch method. इसको जो है सिंगल टच मेथड जो है वो कहा जाता है, ठीक है। The magnetism create by this method is of a low strength by last for a short time. और ये जो मैग्नेटिज्म इसमें जो डेवलप हो चुका है स्टील स्टील बार में, वो जो है वो बहुत ही कम होता है, हाँ? आ, मतलब लो स्ट्रेंथ होता है इसका, तो इसलिए जो है वो थोड़ी ही देर में जो है वो लॉस्ट हो जाता है इसका मैग्नेटिज्म, ठीक है। नेक्स्ट जो है दूसरा एक प्रोसीजर दिया हुआ है यहाँ पे। तो यहाँ पे हमको क्या करना है, place a steel bar a table. इसको फिर से जो है हमको स्टील बार को लेना है, टेबल पे रखना है। देन क्या करना है, place a two opposite pole of a two bar. अब यहाँ पे जो है हमको टू बार्स लेने हैं और इसको क्या करना है हमें, इस टू बार्स को इसके जो पोल्स हैं वो अलग अलग रखने हैं। मतलब यहाँ पे नॉर्थ है तो यहाँ पे जो है हमको साउथ पोल जो है रखना है, ठीक है। Opposite poles of two bars magnet at the centre of a steel bar. इसको जो है हमको सेंटर ऑफ स्टील बार में जो रखना है। हाँ, यहाँ पे जैसे दिख, दिख रहा है आपको, तो ये जो है दोनों जो बार है वो कहाँ पर रखे हैं, सेंटर ऑफ स्टील बार रखे हुए हैं, ठीक है। तो फिर क्या करना है हमको, drag these uh, poles apart, uh, one to the A and uh, uh, A end and uh, of the steel bar and the other to the B end. अब इसको जो है हमको ड्रैग करना है। तो ड्रैग कैसे करना है, एक पोल को जो है हमको ए की तरफ लेके जाना है और इस दूसरे पोल को जो है बी की तरफ लेके जाना है। तो इस तरह से इसको ड्रैग करना है, फिफ्टीन टू ट्वेंटी टाइम। जैसे इसको हमने फिफ्टीन टू ट्वेंटी टाइम्स जो लिया था, तो वैसे ही जो है इसको भी फिफ्टीन टू ट्वेंटी टाइम जो है हमको ड्रैग करना है, ठीक है। Now take Take the steel bar near iron filling. फिर से जो है हमको सेम प्रोसीजर करनी है। इसको ये, ये जो स्टील बार है, ये जो स्टील बार है इसको क्या करना है, इसके पास में जो है हमको आयरन फिलिंग्स जो है वो डाल देनी है, ठीक है। और इस स्टील बार को जो है हैंग कर देना है। फिर से क्या देखेंगे हम, तो this method of a magnetism is called the double touch method. इसको जो है डबल टच मेथड जो है कहा जाता है, क्योंकि हम यहाँ पे इसमें दो जो है मैग्नेट जो है यूज़ कर रहे हैं। The magnetism generate by this method last longer, मतलब ये जो मैग्नेटिज्म जनरेट हो रहा है स्टील बार पे, ये जो है मतलब ज़्यादा टाइम तक जो है वो रहता है as compare to the single touch method. तो यहाँ पे जो है ये ज़्यादा टाइम तक हमको जो है वो इसका मैग्नेटिज्म हो रहते हुए जो है वो दिखता है, ठीक है। नेक्स्ट जो है यहाँ पे कैन you tell दिया हुआ है, ठीक है। Why does a freely suspended magnet always settle on the north south direction? तो ये जो फ्रीली सस्पेंडेड मैग्नेट जो है वो हमेशा जो है वो नॉर्थ साउथ डायरेक्शन पे ही जो है क्यों सेटल होता है, तो इसके बारे में जो है हमको बताना है। So, uh, a freely suspended magnet जो है always rest in the north south direction because the magnetic south pole of the earth lies in the geographical north direction and the magnetic north pole of the earth, uh, lies in the geographical south direction. मतलब ये जो मैग्नेट का जो नॉर्थ पोल है वो हमेशा जो है अर्थ के uh, जो नॉर्थ पोल की तरफ जो है वो साउथ पोल होता है मैग्नेट का, और uh, uh, मतलब uh, ये जो अर्थ के साउथ पोल की तरफ जो है मैग्नेट का नॉर्थ पोल होता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है अर्थ अ गिगेंटिक मैग्नेट, इसके बारे में जो है बताया है। तो ये what is a gigantic magnet, gigantic magnet क्या है वो हमको यहाँ पर देखना है। The scientist William Gilbert gave a scientific explanation based on the experiment on the observation that a freely suspended magnet always settle in the north south direction only. तो ये जो विलियम गिलबर्ट जो है एक साइंटिस्ट है, इन्होंने जो है एक्सपेरिमेंटली जो है इसको एक्सप्लेन किया है। ये जो हमने अभी जो क्वेश्चन देखा था इसको जो है उन्होंने एक्सप्लेन किया है। ये जो मैग्नेट है वो नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में ही जो है क्यों सेटल होता है। तो So he gave a round shape uh, uh, to a naturally occurring magnetic rock. Uh, तो उन्होंने जो है एक मैग्नेटिक रॉक लिया। So he suspended this spherical magnet so that it could turn freely and brought the north pole of a bar magnet near it. और उन्होंने जो है इसको uh, uh, मतलब स्फेरिकल मैग्नेट को जो है वो फ्रीली जो है वो uh, uh, मतलब मूव uh, होने दिया। हाँ, तो and brought the north pole, और फिर जो है नॉर्थ पोल जो है बार का जो है उसके पास में वो लेके गए। The south pole of the magnetic sphere was attracted towards, और ये मैग्नेटिक स्फीयर का जो है साउथ पोल जो है उस नॉर्थ पोल से जो है बार के अट्रैक्ट हुआ। तो यहाँ पे पूछा है कि which magnet pole attract each other, कौन से magnetic pole attract each other, तो नॉर्थ और साउथ पोल जो है अट्रैक्ट होते हैं। Then which pole of a spherical magnet will get attracted towards the south pole of the bar magnet. तो साउथ पोल बार मैग्नेट का जो साउथ पोल है, वो जो है स्फेरिकल मैग्नेट के कौन से पोल से जो है अट्रैक्ट होता है, तो वो नॉर्थ पोल से जो है अट्रैक्ट होता है। हम देखते हैं कि नॉर्थ पोल और साउथ पोल अगर होते हैं तो ये साउथ पोल जो है वो नॉर्थ पोल से अट्रैक्ट होता है और नॉर्थ पोल जो है वो साउथ से अट्रैक्ट होता है। ठीक है, the north pole of a freely suspended magnet settled in the direction of the geographical north pole of the earth. तो ये जो नॉर्थ पोल है, जो फ्रीली सस्पेंडेड मैग्नेट जो है वो कैसे सेटल्ड होता है, the direction of a geographical north pole of the earth, मतलब geographical north pole of earth से जो है वो अट्रैक्ट होता है। It means that the south pole of a some gigantic magnet must be near the geographical north pole of the earth and the north pole of the magnet near the geographical south pole of the earth. इसका मीनिंग क्या होता है कि साउथ पोल जो है आप सम गिगेंटिक मैग्नेट, जो भी एक कोई गिगेंटिक मैग्नेट अगर हम लेते हैं तो उसका साउथ पोल जो है वो जो है मतलब geographical north pole of earth से जो है वो की तरफ जो है वो सेटल्ड होता है and north pole of the magnet जो है वो geographical south pole of the earth की तरफ जो है वो अट्रैक्ट होता है। तो Gilbert inform from this that the earth itself is a gigantic magnet. तो गिलबर्ट ने जो है हमको बताया कि अर्थ भी जो है एक गिगेंटिक मैग्नेट है। However the south pole of this magnet must be near the geographical north pole of the earth. तो ये जो आ, हमारा अर्थ है जो एक गिगेंटिक मैग्नेट है, तो वो भी क्या करता है कि साउथ पोल ऑफ उसका जो साउथ पोल होता है आ, तो वो जो है geographical north pole of the earth से जो है वो अट्रैक्ट होता है, while the magnetic north pole जो है, मैग्नेट का नॉर्थ पोल जो है वो जोग्राफिकल साउथ पोल की तरफ जो है वो अट्रैक्ट होता है। ठीक है, तो यहाँ पे जो है यूज योर ब्रेन पावर दिया हुआ है। Which direction will a magnetic needle shows on a geographical north pole. तो, तो ये जो मैग्नेटिक नीडल दिया हुआ है तो इसका जो डायरेक्शन है वो जोग्राफिकल नॉर्थ पोल का जो है वो किस तरफ होगा, तो ये जो है आपको बताना है यहाँ पर।
So magnetic compass needle जो है always point towards the magnetic north pole. ये जो है हमेशा जो है वो मैग्नेटिक नॉर्थ पोल की तरफ जो है वो uh, uh, होता है। So when compass is at the earth geographical north pole it points towards the north pole. ये जो है नॉर्थ पोल की तरफ जो है वो uh, दिखता है हमें। सो मैग्नेटिक नीडल, यहाँ पे जो है मैग्नेटिक नीडल uh, के बारे में बताया है। Take a square cardboard and mark the direction on it. तो यहाँ पे जो है एक स्क्वायर कार्डबोर्ड लेना है और उसमें जो है डायरेक्शंस जो है वो बताना है, जैसे कि यहाँ पे दिया है वेस्ट, ईस्ट, नॉर्थ और साउथ। तो place a pot filled with water at the centre of the cardboard. और ये जो पॉट है जिसमें कि हमने पानी लिया हुआ है, इसको जो है हमको इस कार्डबोर्ड के सेंटर में जो है वो रखना है। टेक अ मैग्नेटिक नीडल, एक मैग्नेटिक नीडल जो है यहाँ पर दी है वो लेना है। Stick it to a small piece of a cardboard. इसको जो है एक छोटे से कार्डबोर्ड से जो है वो स्टिक किया हुआ है by means of a sticking tape. उसको जो है स्टिकिंग टेप से जो है चिपका कर। So place the piece of a cardboard with the needle on the surface of the water in the pot. और ये जो हमने जो नीडल लिया था, मैग्नेटिक नीडल लिया था, जो कि हमने एक कार्डबोर्ड से जो है अटैच किया था और सेलो टेप से उसको चिप पेस्ट किया था, तो इसको जो है हमको वाटर के बिल्कुल बीच में जो है वो रखना है, ठीक है। In which direction does the magnetic needle point. अब ये मैग्नेटिक नीडल जो है वो किस डायरेक्शन में जाएगा? In any place why does the magnetic needle of a compass not settle parallel to the ground but at an angle to it. तो ये जो नीडल है, मैग्नेटिक नीडल जो है कंपास का, वो जो है ये यहाँ पर जो है हमको दिख रहा है, ये जो है नीचे की ओर क्यों नहीं जाता है, नॉर्थ और साउथ में ही जो है ऐसे इस डायरेक्शन में ही क्यों जाता है, तो सेटल होता है। तो ये नॉर्थ और साउथ डायरेक्शन में ही सेटल क्यों होता है? तो ये हमें पता है कि मैग्नेटिक नीडल जो है उसमें भी जो है मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज़ होती है, और ये मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज़ होने की वजह से जो है हमने देखा कि मैग्नेट जो है वो नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में ही जो है सेटल्ड होते हैं। तो वैसे ही ये जो नीडल भी जो है वो मैग्नेट नॉर्थ साउथ डायरेक्शन ही हमको यहाँ पर बताता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है हाँ, इसका जो फर्स्ट पार्ट जो है हम यहाँ पर ख़त्म कर रहे हैं, और इसका जो सेकंड पार्ट है वो जल्द ही हम लेके अपलोड करेंगे। तो स्टूडेंट उम्मीद करती हूँ कि आपको यहाँ तक का पार्ट जो है वो समझ में आ, तो अगर आपको ये पार्ट जो है वो समझ में आ चुका है तो क्या करना है आपको, RAJARSHEE CLASSES को जो है लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना है, और चैनल को और जो है बेल बटन पर भी क्लिक करना है, जिससे आपको सारे नोटिफिकेशन जो है वो मिल जाएंगे। मतलब सेवन्थ के ज्योग्राफी के भी और हिस्ट्री और सिविक्स के भी लेसन जो है आपको जो है वो मिल जाएंगे, ठीक है। तो thank you for watching this video, have a nice.